नमस्कार मैं हूँ आठी और आप देखने अज़र नियुस इंडिया और इस वक्त एक पर फिर हादूर आपके सामने अनोखे परिवार की एक अनोखी कहाने को लेकर भला कभी ऐसा होता है कि कोई अपने कद की चलते पूरी दुनिया भर में मशुहूर हो जाए यकीन नहीं होता है तो मैं आपको बता दूँ कि ऐसा हुआ है एक ऐसे परिवार है जो अपने कद की चलते पूरे शहर में ही नहीं बलकि आज पूरी दुनिया में मशुहूर हो जुगा है यह परिवार जब जब बाजार में निकालता है तो लोगों की नजर उनके ओफर ठहर ही जाते हैं आखिर कौन है यह परिवार कहां से आया है और कहां है यह परिवार जिसे लोग देखने के लिए ठहर जाते हैं तो बने रहे आप वीडियो के एंड तक आपको बताएंगे तो चलिए बताते हैं आपको क्या अखिर ये परिवार कौन है कहां से आया है और क्या खासे थे इस परिवार में जिसके लिए ये मशुहूर है तो जिस परिवार के बारे में हम बात कर रहे हैं वो परिवार है हैदराबाद का चुहान परिवार चोटा कद जिसके कारण लोगों को काफी को सुनना पड़ता है, सहना पड़ता है अक्सचोडे कदवालों को उन सब बातों को भी सहना पड़ता है जिनकी उन्हें कभी उमीद नहीं होती और ऐसा ही परिवार ये हैदराबाद का रहने वाला है परिवार के मुखिया बावन वर्षियर रामराज बताते हैं वो कहते हैं कि हम जब भी कही निकलते हैं लोगों की भीड से घेट जाते ही लोग उन पर हसते हैं तरह तरह के सवाल पूछते हैं आप इतने छोटे क्यूं हो कहां से आई हो हर कोई कमेंट करता है राम राज विवाह स्वागत करता का काम करते हैं मतलब restaurant, palace वगरण में बाहर खड़ी होकर महमानों का स्वागत करना लेकिन उन्हें नौकरी की जरूरत है क्योंकि परिवार की जरूरत बड़ी है विवाह स्वागत करता का काम घर चलाने के लिए प्रयाप्त नहीं हो रहा वो कहते हैं कि कोई उन्हें नौकरी देने के लिए तयार नहीं होता जो भी मिलता है पूछता है कि आखिर कैसे आप काम करोगे रामराज की 27 वर्षय बेटी अंबिका अकाउंटेंड की नौकरी करना चाहती है लेकिन उसी विकार से पिरित है जो पिता से उसे मिला है उसे भी नौकरी तलाशने में कटनाई हो रही है अंबिका के मताबिक वो इसलिए रिजेक्ट कर दी जाती है क्योंकि लंबी नहीं है वहीं अंबिका का शोटा भाई टैलिफोन बूत में काम करता है और बड़े भाई की पद्नी टेलर है जैसे तैसे सब गुजारा कर रहे हैं रामराज कहते हैं कि ये विकार पुर्षों के लिए भी उतनी ही बड़ी समस्या है लेकिन बेटियों की चुनोती बड़ी है क्योंकि आगे चलकर उनकी शादी भी करनी है अनुवाई शिकी का ये विकार रामराज के परिवार से आया है 21 लोगों के उनके परिवार में 18 लोग बौने हैं इन में रामराज उनकी 7 बहने और 3 भाई बौने थे कई तो अब गुजर भी चुके हैं ये परिवार शारेरिक समस्याओं से भी जूच रहा है ज्यादा तर के पैर कमजोर हैं अंबिका के छोटे भाई को तो चलने के लिए सहारे की जूर पड़ती है खास बात ये है कि रामराज की पतनी के लंबाई समानी है लेकिन उनका कोई बच्चा लंबा नहीं हुआ तो जैसा कि आपने देखा ये कहानी थी एक अनोखे परिवार की फिर आल आपको बता दें कि जैसे की रामराज का कद बेशक छोटा था लेकिन उनकी पतनी का जो कद है वो समानी था लेकिन आगे उनकी जितनी भी संतानी हुई है उन सब का कद जो है वो छोटा रहे गा लेकिन एक खास बात ये देखने को जरूर मिली कि किसी ने भी हिम्मत नहीं हा रहे है आज भी उनमें होसला बढ़करार है और आगे बढ़ने की लगतार कोशिश करते हैं तो फिलाल इस कहानी को लेकर आपका क्या राय है आपकी क्या सुझाव है हमारे कमेंट बॉक्स में जरूर शेयर कीजेगा चैनल को सब्सक्राइब कि खबर बड़ी अपडेट और इस तरह की कहाई यह आप तक सबसे पहले पहुंच सके फुली देट अपडेट अप्डेट अफालो आवर फेस्बूक पीजेस्ट नियूज और दोंट फोगेट तो सब्सक्राइब आर यूट्यूब चैनल एंप्रेस्ट बैल आइकन